Hello and welcome, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ सुषमा। बॉलीवुड के सुपरस्टार salman khan के घर के बाहर हुई फायरिंग के बाद से सबकी नजरें इस खबर पर है, क्योंकि सालों से लगातार मिल रही धमकियों के बाद इस तरह की घटना ने ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि आखिर इतनी सिक्योरिटी के बावजूद कैसे शूटर ने इस घटना को अंजाम दिया। चौदह अप्रैल रविवार की सुबह हुई इस घटना के बाद से हमलावर फरार है। घटना के बाद से लोगों के मन में कई तरह के सवाल है कि आखिर salman khan के घर पर फायरिंग करने की वजह क्या हो सकती है और इस केस की जिम्मेदारी लेने का दावा करने वाले पोस्ट में आखिर अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood Ibrahim का नाम क्यों लिया गया। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सलमान के घर पर फायरिंग करने की दो सब बड़ी वजह हो सकती हैं। पहली तो ये कि एक्टर को इस बात का एहसास दिलाना कि वो lawrence bishnoi गैंग की नज़र में तो पहले से ही थे, लेकिन अब उनकी पहुंच से भी ज़्यादा दूर नहीं है। दूसरी बड़ी वजह वसूली की हो सकती है। अपना खौफ दिखाकर मुंबई के रईसों से जबरन वसूली करना भी एक बड़ी वजह हो सकती है। सुरक्षा एजेंसियों की माने तो यही वजह है कि salman khan के घर पर फायरिंग करने के बाद सोशल मीडिया पर जो पोस्ट डाला गया उसमें अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood Ibrahim के नाम का भी जिक्र किया गया। एजेंसियों को ऐसा लगता है कि दाऊद का नाम लिखने के पीछे की सबसे बड़ी वजह ये बताने की है कि अब मुंबई में दाऊद की नहीं चलती। सुपरस्टार सलमान के घर पर फायरिंग करवाकर lawrence bishnoi गैंग महानगर मुंबई को जबरदस्ती वसूली की एक बड़ी मार्केट के तौर पर देख रहा है। पुलिस का ये भी मानना है कि इतनी बड़ी वारदात को अंजाम देने के बाद जिम्मेदारी लेने की वजह क्रिमिनल्स का विदेशों में बैठे होना है, इसलिए अक्सर छोटे मोटे क्राइम करने वाले लड़कों को अपने गैंग में रिक्रूट करते हैं और अपना मकसद पूरा करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये गैंगस्टर भी जानते हैं कि उन तक पहुंचना इतना आसान नहीं है। इतना ही नहीं, वारदात को अंजाम देने के लालच में शूटर्स को उनकी सेफ्टी को लेकर भरोसा दिया जाता है कि काम हो जाने के बाद उन्हें अच्छी खासी मोटी रकम भी मिलेगी। बस इसी लालच में गुमराह हुए ये लोग किसी भी बड़ी वारदात को अंजाम देने से नहीं हिचकते। घटना के बाद salman khan के पिता सलीम खान का ये बयान आया है कि ये शूटर खुद को मशहूर करने के लिए इस तरह की हरकतें करते हैं। इसे salman khan भी खूब समझते हैं। हालांकि इस घटना के बाद से salman khan से मिलने वालों का उनके घर पर तांता लगना शुरू हो गया है। उनके भाई बहन से लेकर फिल्म इंडस्ट्री के कई मशहूर हस्तियां उनसे मिलने पहुंची। फिलहाल इस घटना की पुलिस हर एंगल से जाँच कर रही है, जिसमें दो सस्पेक्ट्स को पकड़ा गया है। इस पूरी घटना पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए न्यूज नेशन का digital platform. Thank you for watching.